हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज फिर से हम आपके लिए पाँच मिनट का मैथ्स का ट्रिक्स लाए हैं। तो दोस्तों ये वीडियो को एंड तक देखिए और वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी दूंगा प्रैक्टिस के लिए। तो बहुत इजी दोस्तों, आज हम डुप्लेक्स टर्मिनोलॉजी करेंगे Vedic Maths में, किस तरह से हम स्क्वायर निकाल सकते हैं टू डिजिट नंबर का। तो बहुत ईजी है दोस्तों, बहुत ही बहुत सिंपल है ये। आप वीडियो को एंड तक देखिए, नए आए इस चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेना यार, और जो जो सब्सक्राइब करे प्लीज़ फटाफट इसको लाइक भी कर लेना देखने के बाद, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा पहले ये क्वेश्चंस। फॉर एग्जांपल 21 का अगर हम स्क्वायर निकालेंगे तो क्या करना है दोस्तों, बहुत सिंपल है, आपको ये टू का स्क्वायर ले लेना सबसे पहले। ओके, टू का स्क्वायर यानी कि आप जीरो फोर लिखेंगे यहाँ पर, और वन का स्क्वायर आप ज़ीरो वन लिखेंगे, और उसके बाद में ये तीनों डिजिट को आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा फोर। तो पहले डिजिट में आपको कुछ भी नहीं लिखना है दोस्तों, और इस तरह से आपको ये ज़ीरो फोर लिख देना। अब इनको ऐड कर लेंगे, ये वन, ये फोर और ये फोर प्लस ज़ीरो, ये भी फोर। देखिए ये पहला आंसर आ गया, कितना सिंपल है। चलिए एक और लेते हैं, फिफ्टी थ्री का स्क्वायर। तो क्या करना है आपको, फाइव का स्क्वायर क्या लिखना है, फिफ्टी थ्री लिखना, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव लिख देना है आपको इस तरह से, और थ्री का स्क्वायर लिख देना है आपको नाइन, तो हम जीरो नाइन लिखेंगे। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे इस तरह से, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी। तो पहले डिजिट में कुछ भी नहीं रहेगा और थर्टी हम यहाँ से लिख देंगे और इस तरह से इनको ऐड कर लेंगे। तो ये नाइन होगा, ज़ीरो होगा, फाइव प्लस थ्री एट, और ये टू का टू लिख देंगे। तो देखिए ये दूसरा आंसर भी आ गया, कितना सिंपल है। ओके चलो थर्टी फोर का स्क्वायर, तो थर्टी फोर के स्क्वायर के लिए हमको क्या करना होगा, सबसे पहले थ्री का स्क्वायर नाइन लिखेंगे आप, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन लिख देंगे, और ये तीनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर आप इधर लिख देंगे। पहले डिजिट में आपको कुछ भी नहीं लिखना है। चलिए six, four plus one five, nine plus two eleven, देखिए ये तीसरा आंसर भी आ गया। तो चलिए थोड़ा एक बड़ी वैल्यू भी लेते हैं हम लोग, एटी सिक्स का स्क्वायर ले लेते हैं। चलिए एटी सिक्स का स्क्वायर, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर लिखेंगे यहाँ पर। ओके, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। ओके, पहले डिजिट में आपको कुछ भी नहीं लिखना है। अब यहाँ पर एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट और फोर्टी एट टू ज़ा नाइन्टी सिक्स, तो आपको नाइन्टी सिक्स इधर लिख लेना। अब इन तीनों ऐड कर लेंगे हम लोग, तो ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा nine, nine plus four thirteen, three one carry, six plus one carry का seven, so seven three nine six ये आंसर आ गया। देखिए दोस्तों कितना सिंपल था। चलिए मैं एक और मेथड बताता हूँ आपको, आ, बेस मेथड जिसको बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं दोस्तों, बेस मेथड। अब देखिए यहाँ पर टू डिजिट है तो बेस मेथड बे, बेस मेथड क्या रहेगा यहाँ पर टेन रहेगा। सपोज ट्वेंटी वन का स्क्वायर, अब आप देखिए दोस्तों यहाँ से ट्वेंटी वन कितना ज़्यादा है, यहाँ पर वन ज़्यादा है, तो आप अब आपको पॉजिटिव में वन लिखना है और नीचे डिफरेंस भी लिखना है वन, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर वन का स्क्वायर क्या हो रहा है दोस्तों, वन लिख देना है यहाँ पर आपको। ओके, और इस तरह से ट्वेंटी वन प्लस वन कितना हो रहा है, twenty two, multiply by twenty one minus one कितना हो रहा है, ट्वेंटी हो रहा है, और बेस क्या आपका टेन, तो हमेशा टेन से आपको डिवाइड कर लेना है, ठीक है ना। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर जीरो जीरो को कट कर लेंगे, ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर ओके, और ये वन आ गया इधर इस तरफ, तो आपका आंसर आ गया फोर फोर्टी वन। देखिए कितना सिंपल है। ओके, चलिए इसका भी लेते हैं हम लोग फिफ्टी थ्री। तो फिफ्टी थ्री में आ, कितना ज़्यादा है, थ्री ज़्यादा है, तो आप यहाँ पर प्लस थ्री लिखेंगे और यहाँ पर माइनस थ्री भी लिखेंगे। ओके, अब उसके बाद क्या करना है आपको, माइनस थ्री है ये। उसके बाद क्या करना है आपको, थ्री का स्क्वायर लिख लेना, नाइन यहाँ पर। ओके, अब यहाँ पर देखिए फिफ्टी थ्री प्लस थ्री कितना हो रहा है, fifty six, multiply by fifty three minus three कितना हो रहा है, फिफ्टी हो रहा है। अब आपको बेस क्या देना है, टेन देना है। ओके, तो one zero one zero get cancel, fifty six five ज़ा कितना हो रहा है, ये टू एटी हो रहा है, और ये नाइन को आप मिला देंगे यहाँ पर, सो देयरफॉर आपका आंसर क्या होगा, टू एट ज़ीरो नाइन। देखिए कितना सिंपल है। ओके, चलिए इसका भी एग्जाम्पल लेता हूँ मैं यहाँ पर। थर्टी फोर का स्क्वायर, तो यहाँ पर फोर ज़्यादा है तो आपको प्लस फोर ले लेना है और माइनस कर लेना है, डिफरेंस भी ले लेना। ओके, अब ये फोर का स्क्वायर आप निकाल लेंगे सिक्सटीन इस तरह से। अब आपको क्या करना है, थर्टी फोर प्लस फोर कितना हो रहा है, थर्टी एट हो रहा है, multiply by thirty four minus four कितना हो रहा है, थर्टी हो रहा है, और अपॉन में टेन ले लेना क्योंकि बेस टेन है इसका। One zero one zero get cancel, so thirty eight three ज़ा, ओके थर्टी एट थ्री ज़ा वन वन फाइव, तो ये हंड्रेड एंड फिफ्टीन होगा, और ये सिक्सटीन को आपको आ, मिला लेना है इस तरह से। ओके, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, हंड्रेड एंड फोर्टीन हो रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों दो डिजिट है तो ये वन आपको यहाँ पर कैरी कर देना है, तो यहाँ पर होगा वन वन और ये वन प्लस फोर कितना हो रहा है फाइव, और ये सिक्स को आपको ज्वाइन कर लेना है, तो इस तरह वन वन फाइव सिक्स ये आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, चलो कैरी का एक और लेके देखते हैं हम लोग, सेम यही ले लेते हैं हम लोग एटी सिक्स। तो एटी सिक्स में कितना ज़्यादा है ये, तो प्लस सिक्स करेंगे और यहाँ पर माइनस सिक्स करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सिक्स का स्क्वायर कितना हो रहा है, थर्टी सिक्स लिख देंगे आप इधर। ठीक है, अब यहाँ पर एट एटी सिक्स प्लस सिक्स कितना हो रहा है, नाइन्टी टू, तो नाइन्टी टू लिखेंगे आप, multiply by eighty six minus six कितना हो रहा है, एटी, अपॉन में टेन लिखना है, बेस टेन है, one zero one zero get cancel. Okay, अब अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन्टी टू एट ज़ा सेवन थर्टी सिक्स, ओके एट टू ज़ा sixteen, six one carry, seventy two plus one carry का सेवेंटी थ्री, और ये थर्टी सिक्स इधर आ गया। अब ये थ्री को आपको कैरी कर लेना है इधर, तो सेवन थ्री और थ्री प्लस सिक्स कितना हो रहा है, नाइन, और ये सिक्स को आपको ज्वाइन कर लेना है। तो इस तरह से ये आंसर अपना आ जाएगा। देखिए कितना सिंपल था दोस्तों। तो इस तरह से आप दोनों मेथड से कर सकते हैं, टू डिजिट स्क्वायर आप निकाल सकते हैं, बेस मेथड भी ले सकते हैं और ये मेथड भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दे देता हूँ प्रैक्टिस के लिए। चलिए आप कर सकते हैं एटीन का स्क्वायर, थर्टी सेवन का स्क्वायर, फोर्टी टू का स्क्वायर, फिफ्टी फोर का स्क्वायर, इसी तरह से सिक्सटी फाइव का स्क्वायर, सेवेंटी सेवन का स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, थर्टी थ्री का स्क्वायर, नाइन्टी फोर का स्क्वायर, ओके, एंड वन मोर ले लेते हैं, 83 का स्क्वायर। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करके बताएंगे दोस्तों। कितना सिंपल है, कितना इजी है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए दोस्तों, और कुछ भी डाउट है मुझे पूछिए। तो दो डिजिट का हमने आज लिए थे, अब कल हम थ्री डिजिट का लेंगे। तो 101 से लेके तो 999 तक स्क्वायर हम कितना थ्री सेकंड में निकाल सकते हैं दोस्तों, बहुत ईजी है। तो आप बने रहिए Zoya Maths Academy के साथ में और डेली पाँच मिनट का वीडियो ट्रिक्स के साथ में देखते, देखते रहिए और टेन के, अ, वीडियोज़ भी मैं अपलोड कर रहा हूँ तो वो भी देखते रहिए। So thank you very much, thanks for watching. अपना ख्याल रखिए दोस्तों।